इस ते तोपिक को गवर करने वाले हैं इसमें से कुछ ऐसा टोपिक होगा इंपॉर्टिन होगा और कुछ टोपिक बेसिक होगा अब यहांब बेसिक काने का मतलब आपका इसमें बहुत ज्यादा हाई लेबल का इंपॉर्टिन का अप्लोड कर रहे हैं तो चलिए आते इस पर बात करते आज का टॉपिक के बारे यह सेशन हम लोग पाइफन का देखेंगी नेट्वर्किंग का वीडियो अप्लोड कर रहे ह ठीक है उसका भी वीडियो कुछ दिन होगे आप रूट किये हुए उसका भी कंटेनिव कर रहे हैं यह पाइफन का सेशन है और पाइफन में हम लोग क्या करने वाले है आज पाइफन में आज हमको बताना क्या है पाइफन के अंदर आपको हम बताएंगे पाइफन से रिले आप डानलोड करने है। आइडी का मतलब हुआ जैसे आपका VS Code हो गया, PyCharm हो गया, Jupiter Notebook हो गया, Jupiter Notebook हो गया, बहुत लोग लेबल का हो गया, उतना लोग पे नहीं जाना है, ठीक है, VS Code, PyCharm, और क्या हो गया आपका, उसके सांथ साथ आपका Subline, यह basic है, इसी पे ज़्यादा तर जो programmer है, वही लोग का करते हैं, ज्यादा जो इसमें standard है, वो है PyCharm, ठीक है, PyCharm सबसे high-level का है, और सबसे ज्यादा standard है, क्योंकि उसका use, सिर्फ और सिर्फ हम लोग किसके लिए करते हैं, Python के लिए करते हैं, और किसी के लिए use ही नहीं होता है, ऐसा नहीं कोई और language उसके नहीं code कर सकते हैं, ले सिर्फ download और install, इसके अलावा कुछ नहीं, और एक बार जरूर आप अपने system को reset कर दीजिए, और उसका backup लेजी, यह हम कहना चाहेंगे, ताकि harddix में space बन जाए, हम अपने system को reset कर दीए हैं, उसका backup भी ले लिए हैं, ताकि आपको बढ़िया से समझ में आए, ठीक है, तो system reset कर दीए, तो ज्यादा आपको समझ में आए, पुड़ा clean रहेगा, उसके बाद शुरूर से बताएंगे, कैसे download इंस्टो तो ज्यादा समझ में आए, किसी ना किसी को परसानी होगा, यह बात एक्दम fix है, क्योंकि operating system को भी उपर depend करता है, उसके साथ सा device के configuration के भी उपर depend क applications के बारे में, python application को कैसे download करें और install करें, हम लोग अपने computer screen प्या चुकिए है, computer screen प्याने के बाद, discuss कर रहेते हैं, आज हम लोग किस-किस application को download करने बाले है, तो किस application को download करेंगे, उसके बार में देखने से पहले, एक बार आपको हम बता देते हैं, कि python को download करने का क्या तर पाइथन, कौन से content को देखेंगे, download and install python, ये वाले content को देखने वाले, ठीक है, आज सिर्फ download और install करना बताएंगे, आज आपको setup और interface करना नहीं सिखाएंगे, setup कल वाले topic में, आज वाले topic में सिर्फ download और install करना, इसका भी वीडियो भी बना दे रहे हैं, लेकिन system reset कर उसके बाद इस दोनों का वीडियो बना दे रहे हैं, ठीक है, चलिए, सबसे पहले हम दुख देख लेते हैं, कैसे download किया जाए और install किया जाए, और किस-किस application को आपको download कराएंगे, तो आपके screen के उपर अभी कुछ application सो होगा, उस पूरे application को आपको download करना पड़ेगा, यह आप देख सकते हैं, यह कुछ step है, python को download करने का, जो अभी हम बता ही देंगे, open your browser, browser open करना है, उसके बाद इस URL के उपर जाना है, यहां से आपको version select करना है, उसके बाद download करना है python को, यही सब चीज है, नहीं तो दूसरा step यह है, कि आप Microsoft Store से direct download कर सकते है python को, ठीक है, अभ कुड़े application को आपको install करना होगा, आपके system में, आप चाहे तो कुछ application को install नहीं भी किजिएगा, तो कोई बात नहीं, लेकिन, मेरा काम है बताना हम बता दे रहे हैं, ठीक है, इसमें से जो important है, उसको तो install करना ही करना पड़ेगा, जैसे यहां पर PyCharm हो गया, VS Code हो गया, Sublime और Python तो नेसेसरी है, इस Python को तो बिना install की वे कोई उपाहीं नहीं, तो Python के यह topic को आप cover करना ही पड़ेगा, उसके साथ साथ कुछ ID को भी देखेंगे, अभी बताएं, जैसे PyCharm, VS Code, Sublime, यह सब के बारे में, और उसके साथ साथ कुछ Python से related application नहीं भी है, उसको भी हम आप को download करके बताएंगे, जैसे Brave हो गया, Chrome हो गया, Mozilla Foxfire, Opera GX, उसके साथ का Tor Browser हो गया, Jam Software, Cisco Packet Tracer, DevC++, Oracle हो गया, जिसको हम लोग VMware भी बोल सकते है, Oracle Box, Virtual Box, और एक VMware इसमें यहाँ पे देख रहे हैं आप, यह वाला VMware है और यह है Virtual Box, इसको भी install करना, download करना, दोनों सिखाएंग setup करना, आज किसी भी application को setup करना नहीं बताएंगे, आज सिर्फ download, तो चलिए, देखते हैं, download करके, सबसे पहले, आपके पास किसी भी तरह का कोई भी searching जाना है, उसको आप open किजी, तो Microsoft Eats को हम open करते हैं, open करने के बाद, यहाँ पे आना है आपको search bar, और search box में क्या search करना है सबसे पहले आपको, हम Pie chum install करवाते हैं, Pie chum install करके दिखाते हैं, यहाँ पे लिखने है Pie chum, हम जैसे जैसे बता रहे हैं, वैसे वैसे आपको करना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है, यह professional बर्जन है, इसको नहीं डाव्लोड करना है, जो community बर्जन होगा, उसको यहां पे आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है पाई चंप कम्यूटी एडिशन इसको आपको डाउनलोड करना है आप चाहे तो प्रोफेशनल भी डाउनलोड कर सकते हो कोई प्रोग्रम नहीं है लेकिन एक महिना बाद इसमें आपको पेड मांगना सुरू कर देगा इसमे एक-दो महिना तक देमो फ्री में आपको कर सकते हैं इसका देमो आप ले सकते हैं फ्री में एक महिना उसके बाद आपसे पैसा माएगा प्रोफेशनल ने लेकिन अगर कम्यूटी वर्जन डाउनलोड करते हो तो आपके लिए कोई भी पैसा नहीं लगए कोई बीचार्ज इसके लिए आप PC को डाउनलोड कीजिए तो यहाँ पे सिंपल है डाउनलोड पर क्लिक कीजिए ठीक है आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्टिंग यह अपने आप डाउनलोड होना शुरू हो जाए यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड हो रहा है अब हम आपको Chrome डा को को ही ब्राउजर से आप जाओ उसको डाउनलोड कर सकते हुआ ओसा जरूरी नहीं है क मैक्रो सबका ही उच कर ओक किसी भी सर्च एंजर्क यूजए करके आप डाउनलोड कर सकते है। अच्छिजा में और ये भी डाउनलोड पर आजाएगा यहां पर आप क्लिक कीजिए एक बार और डाउन्लोड क्रोम अपने आप डाउन्लोड हो जाएगा accept and install टो क्लिक कीजिए डाउन्लोड करना कोई बड़ी बात नहीं है है यह सब तो बेसिक चीज है टेकिन फिर भी मेरा काम है बता देना यह हम बता भी देतेμ अप्लिकेशन का नाम तो आप डाउन्लोड कर लेतें फिर भी एक बार बताना ज़रूरी है अब इक और रहा है । आपका पैचाम डाउन्लोड बार और दूसरा को रहते हैं और यहां और था सब्लाइम यहां पर सब्लाइम दीख रहा होगा आपको यहां पर डाउनोड का भी option दीख रहा होगा इस पर क्लिक किजिएगा डाउनोड पर यहां पर भी क्लिक कर सकते हैं यहां भी क्लिक कर सकते हैं दोनों में सकाई में क्लिक किजिएगा डाउनोड होना शुरू हो ений भी Epic Linux के लिए टीक है तो अभी यहां पर daownload करते हैं बिंडव ओप्रेटिंच सिस्टम पर टीक है वहां पर download so ho रहा होगा नहीं हो रहा है अच्छा हो गया यहां प हरो लिग देख सकते हैं download यहांपर so करने लगा चलिए ताबिट केशं डाउन्यट करवाएं। एक विस कोड बाचा, VS Code को भी आप डाउनोड कीजिए, V.S.Code, ठीक है, डाउनोड, यहां पे डाउनोड विस्वाल प्लाइट के पास विंडोड यह होता है तो विंडोड के लिए डाउलोड करते रहे हैं विंडोड को आप यहां से भी डाउलोड कर सकते हो एक और तरीका है अगर यहां से नहीं समझ में आए तो यहां पर Microsoft Store प्याजा यहां पर Microsoft Store को आपन होने दीजिए यहां पर Uاपन हो गया यहां पर यहां पर भी यह को डाउन्लोड लिख यह से यहां से याप स क्लिक की चलिए आप देख सकते यहांपे इंस्ट committee कीज़ेगा डॉंड वह जाया है ज़ायաगी सूदियुए नदिकर है हम द्सक्राइब में लगा गया वहां से डॉंड नहीं कर रहे है क्यों कि अरधर वेब्साइड से डॉंड कर रहें मै最berry डाइट से डॉंड कर रहे हैं उसके सांसाथ यहां पर Microsoft को यहां पर cut कर दे रहें नहीं तो और भी बहुत सारा website है जिसको आप और भी बहुत सारा application है जिसको आप download कर सकते हो इसको यहां से cut कर दे रहें चलिए अभी तक VS Code download हो गया, Sublime download हो गया, Chrome download हो गया, PyCharm download हो रहें क्योंकि यह hard software है इसके लिए इसमें थोरा सा time लगेगा ही लगेगा ठीक है जो Python के लिए ही सिर्फ यूज किया जाता है और क्याकर download करने के लिए बताएं एक और बताएं थे Chrome हो गया एक टॉर ब्राउजर पी download करना त्irse, कलिक करने के बाद हाँ कली करते है डूडवैलड़ करता है कंपल कर सकते हैं यह Android के लिए है अब यूज़ कर रहें तो वहाँ पर गूगल ब्राउजर को यूज़ ना करना चाहे तो उसके जवाप पर आप Android में तॉर ब्राउजर को डाउनोड करके तॉर का यूज़ कर सकते हैं Google को नहीं करना चाहे तो विंडो के लिए हम डाउनोड कर दे रहें यहाँ पर पर PC पर क् क्या कर लिए देख लेते हैं Tor हो गया VS Code हो गया सब्लाइम हो गया Chrome भी हो गया पाइचाम भी हो गया और क्या क्या भी हम लोगा बचा हुआ डाउनोड करने के लिए एक बार देख लेते हैं क्या क्या बचा हुआ डाउनोड करने के लिए क्या क्या हो गया यहाँ पर भी कि एक कुन करनेके बाद याँपर डाउनलूड हम लिक्ना होगा आपको यह सार्चिंजन जाने इसको आप क्लिक कीडिए यहाँ पर करके क्लिक कीडिए अपने आप अब दोनोड होना शुरू हो जाएगा यहां पर देख सकते हैं और पेरा जी एक्स टेटप यहां पर लिखा हुए डॉट एक्सी डाउनोड हो रहा उसको डाउनोड होने दिजेए ठीक चलिए आप चाहे aja तो आप इसको यहां से कट कर सकते हैं, कोई दिकत नहीं है, यहां पर यह download हो रहा है, में लगा गए, download होने दिज्ए요, download हो गया, अब कुछ हई हम Brave को download करवाए दे रहे है, Brave ब्राओजर एक बडयर करवा दे रहे है, प्रेव पे आ जाईए ब्रेव की वेबसाइट पर अब यहां पे आपको इसके वेबसाइट पर आने के बाड डाउंलोड ब्रेव फ़े क्लिक कीजएगा तो ब्रेव ब्रारॉसर डाउंलोड होना सुरू हो जाएगा ठीक है यहां PEr यह दानलोड हो गया नेट स्पीड काफी स्पीड होना चाहिए आपका डेटा रेट जो है काफी स्पीड होना चाहिए यह सब चीज तो हम सुरू में बता जिये थे और कौन-कौन सा पच गया उसको एक बड़ देख लेना जरूरी है ब्रेव हो गया क्रूम हो गया मौजीला फॉ पहले वाले वेबसाइट पर उसके बाद यहां पर डानलोड फॉक्सपायर पर क्लिक किसी फॉक्सपायर डानलोड होना सुरू हो जाएगा मौजीला फॉक्सपायर ठीक है यहां पर देखे डानलोड होना सुरू हो गया डानलोड भी हो गया अब यहां पर आते है ठीक है अ यह अधर लेंग्विज के लिए ज्यादा बेटर है कोई भी आप बोलो ठीक है सी प्लस प्लस यह सब लेंग्विज के लिए बेटर है इसको आप डाउलोड कर लो यहां से आ करके यहां पे देव C++ देखे डाउनोड होना शुरू हो गया, डाउनोड होने दिजिए उसको, अब हम आते हैं सर्च बॉक्स में, अब यहां पे कोई और अप्लिकेशन को डाउनोड करके दिखाते हैं आपको, कौन सा अप्लिकेशन, देव C++ हो गया, विम्वेर और आपको वर्चुल बॉक्स डाउनोड करके दिखाते हैं, इसको भी आप डाउनोड कर लिजिएगा, क्योंकि यह फ्यूचर में काम देगा है, जब काली लिनेक्स वगरा बताएंगे तो काम देगा, तो विम्वेर, यहां पे क्लिक कीजिएगा, फर्स्ट वाले जो लिंक हैं उसके उपर, यहां पर क्या लिखाव है, डाउनोड विम्वेर वर्कस्टेस्ट, ठीक है, यहां पर नीची आई एक बड़ी चेक कर लिजिए, यहां पर क्मेर्सियल लाइसेंस करेदने के लिए बूलेगा, यहां पर नहीं किन ना है आपको, यहां से प्लिस यहां पर जो वर्जन आप डाउनोड करना चाहिए वो कर सकते हैं इस दोनों में से कोई भी क्लिक किजएगा डाउनोड करने के लिए वह हो जाएगा दोनों लेटेस्ट वर्जन है लेगन 64 byte के लिए भी है Linux के लिए और Windows के लिए अगर आप Linux के लिए यूज करना चाहिए तो Linux के लिए Windows के लिए विंडो के लिए करते हैं क्योंकि most of the user विंडो का ही होगा इसमें यहां पे VMware डाउनोड हो गया देख सकते हैं यहां पे आप देख सकते हो VMware डाउनोड हो रहा है अब हम आपको virtual box डाउनोड करके दिखाते हैं फिर से search box पे आ जाईए virtual box को डाउनोड किजिए यहां पे क्या ल दाउनोड हो गया अब प्रैक्टिकल लाइक है अब जिसके लिए भी डाउनोड करना है उसके लिए आप कर सकते हो चाया वह आपका Windows लिनिक्स हो या फिर Macintosh operating system हो जिसके लिए डाउनोड करना है उसके लिए आप इसमें सेलेक्ट करके कर सकते हो यहां पर विंडो के लिए चाहते हो तो Windows Linux के लिए चाहते हो तो Linux टिक है यहां पर पहले आप इसका package देख लो विंडो होस्ट के लिए पहले आप क्लिक करो यहां पर देखो डाउनोड होना सिरू हो गया वर्च्वाल बॉक्स यहां पर डाउनोड हो रहा है यहां पर आ जाते हैं सर्च बॉक्स बेर पर आप इसको तुरा सा साइट कर दे रहे हैं देखते हैं और कौन सा अप्रिकेशन बचा डाउनलोड करने के लिए पाई चाम हो गया, vs code हो गया, sublime हो गया, upera gx हो गया, mozilla foxfire भी हो गया, chrome भी डाउनलोड हो गया, door browser भी डाउनलोड हो गया, अब यहाँ पर Cisco packet डाउनलोड करना है और jam software डाउनलोड करना है यही न, यह भी हो गया ठीक है और इसको आप क्लिक करो download पर download हो जाएगा फर्स्ट वाला लिंक होगा उसके उपर आप क्लिक कर देगा download को बिल्लोड हो रहा है अब हो रहा है download होने दीज़े bandycam को यह recording software है bandycam यह आपके लिए नहीं है यह बस अपने PC MEM को डाउलोड करना था तो बताएं रहें तो डाउलोड भी करें लिए ज्याधा टैम नहीं लगता है चलिए अब आते हैं किसके उपर अब हम क्या बताने वाले थे और कौन से अप्लिकेशन था बैंडी कैम हो गया ब्रेव तो हो ही गया देव सी प्लस प्लस दिख रहा होगा इसके वेबसाइट के उपर क्लिक कीजिए फर्स्ट वाला जो वेबसाइट होगा उसके उपर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां पर फ्री डाउनलोड दिख रहा होगा फ्री डाउनलोड से इसको पैकेट ट्रेसर यहां पर आपको दिख रहा होगा इ टिक है start download Cisco Packet Tracer 7.3.064 byte यहाप आप click किजिए, click करने के बाद इसको आप close कर दिजे, add इसको आप close कर दिजे, यहाप पे packet tracer download होना शुरू हो गया, आप देख सकते हैं, दूसरा process क्या है, किसी-किसी में यह सुना ही करेगा, किसी-किसी में आप direct netcat के website पे चले जाएंगे, ट download 2023 latest file hours, यहाँ से अगर download करते हो, तो यहाँ पे पहले आपको login नहीं करना परा, देखिए, login करना परा आपको नहीं, यहाँ पे free download है, यहाँ पे click की है, play store के तरह download कर ली, लेकिन अगर आप netcat के website से download करते हो, netcat का website, real website है Cisco Packet का, या Cisco Networking Academy के website पे आप जाते हो, यहाँ पे ज करना होगा, यहाँ पे click की है, यहाँ पे click करने के बाद, एक page open होगा हम लोग के पास, ठीक है, open होने देते हैं, open होने के बाद यहाँ पे login का option दीख रहा होगा, तो login करना पड़ेगा, उसके बाद आपको download का option मिलेगा, उसमें क्या था, उसमें पहले download हो सकता था, login नहीं करना परा था जब आप Cisco Packet Tracer को install कर लोगे अपने system के अंदर अगर यहां से अगर download करते हो तो ठीक है जैसे यहां से आप download करते हो start download तो यहां से अगर आप download करते हो बताया भी file or website से तो यहां से download करने पे आपको install करने के बाद login करना लेकिन इसमें पहले login करना होगा netcat के website में जाकरके यहां से download करने के लिए पहले login करना होगा email id वे अगर डालके उसके बाद आपको क्या करना है उसके बाद आपको install करना है यहां पर download करना है packet tracer समझ रहे हैं यहां पर email id दीजेगा password दीजेगा login कीजेगा नहीं तो google से भी आप यहां पर login कर सकते हो कोई problem नहीं नहीं तो Cisco network academy में अगर आपका account बना हुआ है तो ठीक है नहीं तो कोई बात नहीं otherwise आप अगर नहीं है I don't have account option यहां पर दिया हुआ है don't have account पर यहां पर आप click कीजेगा ठीक है यहां से भी हो जाएगा ठीक सबसे अचार रहेगा अब google से login कर दो चलिए यहां तक clear हो गया अब इसको cut कर दे रहे है Cisco packet tracer यहां पर आपको install हो चुका है अब हम किसके बार में बात करते हैं अब हम लोग next application को देख लेते हैं नेक्स्ट application में आपको हम क्या क्या बताएंगे next में कौन सा है next में आपका क्या हो गया पाइचाम हो गया जैंप हो गया Cisco packet tracer हो गया DevC++ भी हो गया Brave भी हो गया VMware भी हो गया VirtualBox भी हो गया Bandicam भी हो गया Mozilla Foxfire भी हो गया Chrome भी हो गया Tor browser भी हो गया यहाँ पे आपका Opera GX भी हो गया Sublime और VS Code भी हो गया बचा क्या Typing Master है यह आप डाउनलोड करना चाहो तो कर सकते हो नहीं तो नहीं करो यह आप मतलब especially हम यहाँ पे mention कर दिये हैं इस application को कि आपके typing speed में थोरा सा improvement होना चाहिए programming करने से पहले ठीक है हाले कि programming करते-करते हो जाएगा लेकिन फिर भी थोरा सा improvement मांगता है programming के किसमे तो इसलिए यह जरूरी है इसको एक बाट डाउनलोड कर लिजेए अच्छा है नहीं तो गेम वेगर भी खेल करके आप typing master का एक गेम भी आता है उसको भी खेल करके आप improve कर सकते हो अभी हम किसको किसको डाउनलोड करवाएंगे typing master, python तोने से सरी है और notebook यह आप download करो या नहीं करो कोई problem नहीं है blender को तो blender है, notebook है, python है और typing master यह ही है ना चलिए तो आते हैं आप search engine के उपर यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले notpad, blender और typing master को डाउनलोड कर लेते हैं यहाँ पर Cisco packet को यहाँ से हटाते हैं यहाँ पर क्या लिखेंगे typing master download यहाँ पर download पर क्लिक करेंगे इसका page open होगा typing master का यहाँ पर सबसे उपर download नॉप दिख रहा होगा यहाँ पर क्लिक किजिए download होना शुरू हो जाएगा यह देखे, download होना शुरू हो गया चलिए यहाँ से शुकट कर देते हैं add दे रहा है tor browser का यूज किजिएगा अब बात कर लेते हैं option आया download पर क्लिक किजिए यहाँ पर notepad का बहुत सारा version है notepad++ का अब जो version को चाहिए वो version को download कर सकते हैं तो इसमें से कौनसा version को download करना चाहेंगे सबसे पहले यह वाले version को download कर लेते है download notepad V8.6 20 year anniversary इसको download कर लिजिए ठीक है यह latest version है 8.6 इससे पहले जितना भी version दीख रहा है यह old version है latest version को ही download करना सही रहेगा चली इसको download कर लिजिए इसको यहाँ पर download पर क्लिक किजिए download हो जाएगा यहाँ पर देखे notepad++ download होना शुरू हो गया अब हम बात कर लेते हैं किसके बारे में अब हम बात कर लेते हैं थोरा सा blender के बारे में तो इसको आप download किजिए या फिर नहीं भी किजिए यह आपके उपर depend करता है download नहीं भी किजिएगा फिर भी कोई बात नहीं लेकिन हमको काम है इसके लिए हम इसको download कर ले रहे यहाँ पर download का option है download पर क्लिक किए यहाँ पर download कर ले क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए download असरू हो गया blender अब यहाँ पर आते हैं और python को आप download करते हैं ठीक है python को download करने से पहले यह सब जितना भी दीकर आपको tap बार यह सबको हम clean कर दे रहे एक बार ठीक है यह जितना भी सब्सक्राइब डाउलोड कर वाए है यह सारे के सब्सक्राइब को एक बार हम clean कर दे रहे है चलिए सबको एक बार कट कर देना जरूरी है पहले देख लेते हैं download हो रहा है या नहीं download हो रहा है इसमें कुछ time लग रहा है डाउलोड बस इतना ही उसका a to z version वो जाएगा python का version ठीक है आप जो चाहे वो डाउलोड कर सकते हो यहाँ पर python 3.10 दीख रहा हो यह इस साड में python 3.10 है और यह वाले साड में python 3.11 है यहाँ पर python 3.9 है तो यह सब version को तो डाउलोड करना ही नहीं ठीक है और यह ब्राउजर यह से भी आप इन्स्टॉल कर सकते हो को तिकक्त दीख कर सकते हो python 3.2 बिए जो इधर लॉँंच किया है 3.12 मतलब 3.12 टीक है ? यह इधर October में रिलीच किया गया है इसको भी आप यूज कर सकते हो फिलहाल अभी आप 3.11 को यूज करो यहाँ से आप python को डाउलोड कर सकते हो otherwise एक और प्रोसेस है वहां से भी डाउलोड कर सकते हूँ तो यहां से आप डाउलोड कर लाई है Microsoft Store से अगर Microsoft Store नहीं है तो क्या करना है वो भी हम बता रहे हैं पहले यहां पर क्लिक किजिएगा डाउलोड होना शुरू हो जाएगा यहां पर ownoid शुरू हो गया वन पर से अथ नहीं बात कर लेते हैं ब्राउजर के बारे में,ब्राॉजर में अभी तक यहां पर डाउणोड हो रहा है इसको डाउनोड होने देते हैं तब तक जितने भी टैब बार है उसको जाएगा देरे-देरे कट कर रहे हैं क्योंकि यह भी डाउन्लोड हो रहा है यह तो इसका शॉट्कुट की भी आता है एक बार में पूरा का पूरा टैप बार हट जाएगा चलिए इसका भी अस्टेटर चेक कर लेते हैं एक बार मैक्रोसफ एस्टोर का यह भी डाउन्लोड हो रहा है इसको भी डाउन्लोड होने देते हैं ठीक है 21.87 MB अभी तक डाउन्लोड हो चुका है 50.97 MB का पूरा का पूरा इसका जो सॉब्फियर है वो 50.97 MB का है अब बता दे रहें कि पाइथन को और कहां से आप डाउन्लोड पर सकते हो यह भी बता दे ठीक है चलिए जो आते हैं ब्रॉजर के उपर यहां पे सबसे पहला को करना क्या है यहां पर लिखना है पाइधन डाउन्लोड टीक है बस इतना ही पेज अपेन हुआ यहां पर डाउनलोड python 3.12.1 दीख रहा होगा यहां से भी आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं जैसे क्लिक किजिएगा डाउनलोड हो जाएगा ठीक है otherwise option बहुत सारा नीचे दिया हुआ python 3.10.10 python 3.11.2 यह सब को भी आप डाउनलोड कर सकते हो ठीक है लेकिन हम सजेस्ट करेंगे 3.11.7 को ही डाउनलोड किजिए यहां पर डाउनलोड किजिएगा डाउनलोड हो जाएगा आउप कि आपको समझ में आ गया होगा python को कैसे कैसे डाउनलोड करना है कैसे नहीं करना है यह था डाउनलोड का बाब अब निक्स वीडियो में इसका हम पूरा इंस्ट्रॉल करके दिखा देंगे python को आप कैसे इंस्ट्रॉल किजिए और कैसे नहीं किजिए एक गर Microsoft Store पर python डाउनलोड हुगा या नहीं हुगा उसका भी status चेक कर लेते हैं python यहां पर डाउनलोड हो इसके लिए आज सिर्फ डाउनलोड करना ही बता रहें ठीक है नेक्स वीडियो में किसके बारे में बात करेंगी हम बात करेंगे नेक्स वीडियो में इंस्ट्रॉलेशन के बारे में ठीक है एप्लिकेशन को कैसे इंस्ट्रॉल किजिए एक और ची अगर आपको चेक करना हो कि कहां पे मेरा application है जहां पे हम install किये हैं simply आप कहां पे जाए जहां पे downloaded option है वहाँ पे जाए च्टोल प्लस जे प्रेस किजिए ठीक है download का option open होगा जहां पे अब download किये हो application को और किसी भी application के उपर जा करके आप right click किजिए और यहां पे show in folder पे click किजिए ठीक है जहां पे आपको किसी भी तरह का कोई भी डाउट नहीं होगा आपको किसी भी तरह का डाउट हो इसके configuration में इसको download करने में हाला कि यह कुछ है नहीं बस मतलब download करना है और कुछ नहीं installation में थोड़ा बहुत problem आता है हाला कि उसमें भी नहीं आना चाहिए वह हम बताएंगे next video में चलिए तो वीडियो को यहीं पर terminate करते हैं आयो कि किसी भी तरह का कोई भी problem नहीं हुआ होगा इसको download करने में practical जल्दे ही आने वाला practical का video जल्दे ही upload होगा install होने तो दीजिए आपके system में यह जितना भी app को हम बताएं app मतलब application उसके बाद practical होगा ठीक है आज हम आपको download करना और install करना सिखा दिए next video में इसका setup कैसे करना है वह सब का सब हम clear कर देंगे जैसे VS code का setup कै कैसे करो पाई चांग का setup कैसे करो उससे interface करा देंगे उसका configuration बता देंगे ठीक है user friendly बना देंगे मतलब ऐसे आप EGE language में आप समझा ठीक है तो चलिए यहीं पर वीडियो को terminate करते हैं वैबासु टेक्यों टेक्यों have a nice day and thanks to give your valuable time on this video ठीक है प्याइं पर वीडियो को terminate करत करेंगे setup पर बता देंगे कैसे करना है तैसे नहीं करना है चलिए